Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम एक ऐसी मिठाई बनाएँगे जो बिना खर्च के बनकर तैयार होगी और जिसे हम गुड़ से बनाएँगे, जो खाने में बेहद टेस्टी लगती है और जिसे छोटे बच्चे देखते ही चॉकलेट बोल देते हैं, क्योंकि इसका कलर होता ही ऐसा है। इस मिठाई को पुराने ज़माने में हमारी दादी और नानी बनाती थी। तो कैसे बनाते हैं चलिए देखते हैं गुड़ की मिठाई। गुड़ पाक बनाने के लिए हमने थोड़ी सी बादाम लिए हैं, थोड़े से पिस्ता लिए हैं, थोड़े से काजू और सूखा नारियल। नारियल को हम ग्रेट कर लेंगे और इन तीनों चीज़ों को बारीक बारीक कट करेंगे। नारियल को हमने ग्रेट कर लिया है और इन तीनों चीज़ों को बारीक बारीक कट कर लिया है। और साथ ही लिया है हमने एक बाउल आटा, एक कप जितना बेसन और वन टीस्पून जितनी सौंफ। तो सबसे पहले अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें एक लेडल देसी घी डाल लेंगे। अब डालेंगे इसमें बेसन और बेसन को भून लेंगे। जब बेसन को एक दो मिनट भूनते हुए हो जाएगा तो साथ ही डाल देंगे इसमें आटा। थोड़ा सा घी और डालेंगे और आटे को भी बेसन के साथ भून लेंगे। इसे भूनते हुए सात आठ मिनट हो गई हैं और ये देखिए अच्छे से भुन गया है। इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। और ये देखिए हमने इसे एक प्लेट पर निकाल लिया है। और ये देखिए जितना हमने आटा और बेसन लिया था उतना ही हम गुड़ या शक्कर लेंगे और इसे एक कढ़ाई में डाल लेंगे। साथ ही डालेंगे एक कप जितना पानी और बस इसे चलाएँगे और शक्कर को मेल्ट होने देंगे। ये देखिए शक्कर मेल्ट हो गई है और इसमें उबाल आ गया है। अब डालेंगे इसमें हम सौंफ और फिर से चलाएँगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक दो मिनट के लिए पकाएँगे या एक तार की चाशनी बनाएँगे। तो इसे पकते हुए दो तीन मिनट हो गए हैं और ये देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। तो चाशनी बनकर बिल्कुल एकदम रेडी है। अब साथ ही ऐड करेंगे हम इसमें भुना हुआ आटा और बेसन। और लगातार चलाएँगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। आटे को हमने चाशनी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। अब हम एक थाली लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा देसी घी और उसे पूरी थाली में अच्छे से लगाएँगे। तो घी को हमने पूरी थाली में अच्छे से लगा लिया है। और ये देखिए, बैटर थोड़ा ठंडा हो गया है। हम इसे इस तरह से थोड़ा सा और चलाएँगे। जितना हम इसे इस तरह से चलाएँगे, हमारा गुड़पाक उतना ही अच्छा बनेगा। और बस इस बैटर को अब हम थाली में डाल लेंगे। ये हमने आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख दिया था। चलिए तो अब हम इसे कट करेंगे। तो हमने इन्हें कट कर लिया है। चलिए तो अब हम इन्हें सर्व करेंगे। ये देखिए गुड़ की मिठाई कितनी टेस्टी बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। क्या कोई बता सकता है कि आपने गुड़ से बनाई है? गुड़ का सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए, खासकर सर्दियों के दिनों में। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरह की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।